हेलो दोस्तों, तो आज लोग पढ़ने वाले नागरिकता। क्या पढ़ेंगे हम लोग? नागरिकता, citizenship of India के बारे में पढ़ेंगे। तो जो citizenship of India के बारे में दिया हुआ है वो संविधान के भाग दो के आर्टिकल पाँच से लेके ग्यारह तक दिया हुआ है, ठीक है। आर्टिकल पाँच से लेके ग्यारह तक दिया हुआ है। तो हम लोग पहले देखेंगे संविधान के हिसाब से, फिर एक हमारा नागरिक अधिनियम उन्नीस सौ पचपन है, उसके आधार पर देखेंगे कि नागरिकता कैसे कैसे प्राप्त होती है। तो पहले हम लोग ये समझ लें कि किसी व्यक्ति को अगर भारत की नागरिकता प्राप्त है तो उसको कौन कौन से अधिकार, तो जो पहली चीज़ तो जो मौलिक अधिकार हैं, जितने भी मौलिक अधिकार हैं उसको वो मिलेगा। समता का अधिकार मिलेगा आपका, संरक्षण से संरक्षण मिलेगा आपको, ठीक है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मिलेगी, यानी कि जितने भी मौलिक अधिकार हैं सब कुछ मिलेगा। और वोट वोट देने की शक्ति जो है वो नागरिकता प्राप्त होने के बाद ही मिलेगी। यानी कि आप नागरिकता प्राप्त, अगर कोई व्यक्ति को भारत की नागरिकता प्राप्त है तो चुनाव लड़ सकता है और वोट दे सकता है, ठीक है, भारत में कहीं भी भ्रमण कर सकता है। तो तमाम प्रकार की उसको सुविधाएँ प्राप्त होंगी। अगर वो व्यक्ति नागरिक नहीं है तो सुविधाएँ उसको प्राप्त नहीं होंगी, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें संविधान के अनुसार किस प्रकार से नागरिकता प्राप्त हो सकती है, तो अगर हम लोग आर्टिकल फाइव की बात करें, किसकी, आर्टिकल फाइव की बात करें तो आर्टिकल फाइव में अधिवास के द्वारा नागरिकता का प्रावधान है। अधिवास के द्वारा नागरिकता का प्रावधान है। इसमें तीन शर्तें बताई गई। पहली शर्त बताई गई कि वो भारत के राज्य क्षेत्र में जन्मा हो, या दूसरी शर्त बताई गई कि उसके माता पिता में से कोई एक भारत के राज्य क्षेत्र में जन्मा हो, अथवा तीसरी शर्त बताई गई कि वो संविधान के प्रारंभ के ठीक पहले कम से कम पाँच वर्षों तक साधारण तौर पे भारत का निवासी रहा हो। यानी कि पहले में वो जन्म स्थान या उसके माता पिता या फिर वो पाँच वर्ष, मतलब उससे जब संविधान लागू हुआ उसके पाँच वर्ष पहले या और उससे पहले रह रहा भारत में, तो उसको भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी। दूसरे दूसरे में है प्रकार पाकिस्तान के प्रव, प्रव्रजन करके आए व्यक्तियों की नागरिकता। यहाँ पे थोड़ा सा, तो इसको जब आर्टिकल अगर हम लोग बात करें सिक्स की, और हम लोग बात करें किसकी, आर्टिकल सिक्स की, तो आर्टिकल सिक्स जो है पाकिस्तान से प्रव्रजन करके आए व्यक्तियों की नागरिकता, यानी कि इसमें दिया हुआ है कि जो व्यक्ति पाकिस्तान से माइग्रेट करके आए हैं, ठीक है, उनको कैसे नागरिकता प्राप्त होगी। तो उनको दो तरीके से नागरिकता प्राप्त होगी। पहला, 19 जुलाई 1948 के जो पहले आए उनको कैसे नागरिकता प्राप्त होगी, और 19 जुलाई 1948 के बाद जो आए उनको कैसे नागरिकता प्राप्त होगी। तो अगर हम लोग बात करें 19 जुलाई 1948 से डेट फिक्स क्यों किया गया, तो 19 जुलाई 1948 को अनुमति पत्र की अरे अनुमति पत्र की प्रणाली शुरू हुई थी। यानी कि अगर आप पाकिस्तान से 19 जुलाई 1948 से से पहले आते हैं, यानी कि से पहले अगर आते हैं, तो आपको अनुमति पत्र की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये सिद्ध करना है कि जो हमारे माता पिता हैं वो भारत के नागरिक थे, तो आपको भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी। लेकिन अगर आप 19 जुलाई 1948 के बाद आते हैं तो आपको अनुमति पत्र प्रणाली के अनुसार आपको अनुमति लेनी ज़रूरी होगी। ठीक है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। लेकिन अनुमति पत्र लेने कंडीशन ये है कि आप छः महीने पहले आइए, छः महीने तक रहिए, उसके बाद आप जाके अनुमति पत्र धारण कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करें आर्टिकल सेवन की। किसकी बात करें? आर्टिकल सेवन की। तो पाकिस्तान को प्रवजन करने वाले लोगों की नागरिकता, यानी कि कुछ लोग थे जब आ, ये कहा गया कि जो जाना चाहता है वो चला जाए पाकिस्तान में, तो कुछ लोग क्या हो गए कि पाकिस्तान में चले गए बंटवारे के समय, और फिर बाद में उनको वहाँ पे जचा नहीं, अच्छा नहीं लगा, या यूँ कह लें कि सारी सुविधाएँ वहाँ पे जितनी भारत में मिलती वहाँ मिल तो पाएंगे नहीं, वो तो जाहिर सी बात है। तो वो क्या किए कि वापस आना चाहें तो उनके लिए भी प्रावधान दिया गया है हमारे संविधान संशोधन में। ठीक है, जो आर्टिकल सेवन में दिया है, उसमें कहा गया कि अगर आप एक मार्च एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले आ जाते हैं, जो आ गए तब तो सही है, और नहीं तो उन्नीस सौ एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर आते हैं तो ये जो दूसरा प्रावधान है उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस वाला, वो लागू होगा, अर्थात आपको अनुमति पत्र लेना अनिवार्य हो जाएगा। तो ठीक है, उसके बाद है कि आठवां कि भारत से बाहर रहने वाले व्यक्तियों, भारतीय मूल के व्यक्ति की नागरिकता। तो भारतीय मूल के व्यक्ति का मतलब क्या है? भारतीय मूल व्यक्ति का मतलब क्या है कि वो व्यक्ति जो विदेश, जिसको भारत की नागरिकता न प्राप्त हो, उसको विदेश की नागरिकता प्राप्त हो, लेकिन उसका जो अंश है यानी कि रक्त संबंध है वो भारत से हो। ठीक है, रक्त संबंध भारत से हो, यानी कि उसके माँ बाप, या उसके दादा दादी या फिर नाना नानी वो कहाँ के हैं, भारतीय हों, तो उन्हें हम क्या बोलेंगे, भारत तो मूल के व्यक्ति। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे भारत मूल के व्यक्ति और N.R.I में अंतर क्या होता है, इसमें डिबेट करेंगे अभी लास्ट में, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं कि वो नागरिकता प्राप्त कर सकता है, ठीक है। भारत मूल का व्यक्ति नागरिकता प्राप्त कर सकता है, तो वो कैसे प्राप्त कर सकता है, आइए उसको देखते हैं। तो आर्टिकल 18 के अनुसार थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। तो ये बोला गया कि जिस व्यक्ति का जन्म अथवा उसके माता-पिता, दादा-दादी या नानी नानी, नाना नानी में से किसी का जन्म 1935 के भारत शासक अधिनियम द्वारा परिभाषित, परिभाषित भारत में हुआ हो, ठीक है, जो भारत शासन अधिनियम 1935 का था उसके तहत हुआ हो, तो वो क्या होगा कि उसको भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ आर्टिकल हम लोग बात करें 9 की, तो विदेशी राज्यों की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता खत्म हो जाएगी। यानी कि कोई भी व्यक्ति यहाँ पे योग्यता समाप्त नागरिकता समाप्ति की बात बोला है कि अगर कोई भी व्यक्ति अगर स्वेच्छा से विदेशी देशों की मतलब अन्य देशों की नागरिकता लेना अगर लेगा तो भारत की नागरिकता क्या हो जाएगी, उसकी स्वतः नागरिकता क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, क्योंकि भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है, ठीक है। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है, इसलिए क्या होगी, उसकी नागरिकता स्वतः खत्म हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि अब भारत के नागरिक हैं तो भारत के नागरिक ही रहेंगे, उसके साथ साथ किसी अन्य देश के नागरिक नहीं हो सकते, ठीक है। अगर हम लोग बात करें आर्टिकल 10 की, तो आर्टिकल 10 में कहा है कि जो भी व्यक्ति पुरोगामी उपबंधों, बंधु लिख दिया है यहाँ पे, गलत है, उपबंधों के तहत भारत के नागरिक बनते हैं उनके भारत नागरिकता बनी रहेगी। यानी कि जो भी प्रावधान ऊपर लिखे हैं अगर उसके तहत कोई भी भारत का नागरिक बनता है तो ये बाद में कोई भी संसद कानून बना के ये नहीं कह कह सकती कि अब भारत के नागरिक नहीं रहेंगे, यानी कि भारत नागरिक से वंचित उनको नहीं किया जा सकता। हाँ, वंचित भी किया जाएगा तो जो संविधान में लिखा है उसके आधार पर, ठीक है। अब बाद में कोई कानून में फेरबदल करके ऐसा नहीं कर सकते। तो आर्टिकल 11 में लिखा है नागरिक से संबंधित विषय कौन बनाएगी, संसद तय करेगी, यानी कि संसद नागरिकता के संबंध में कानून बना सकती है, ठीक है। तो अब बनाई भी है तो संसद ने क्या की कि कानून बनाई, कौन सा कानून, वो बनाई नागरिकता अधिनियम 1955।
नागरिकता अधिनियम 1955 में क्या हुआ कि संसद ने एक कानून पारित किया, तो उसमें पांच प्रकार से नागरिकता ग्रहण करने और तीन प्रकार से नागरिकता त्याग करने का उल्लेख किया गया। पहला इसमें है जन्म से नागरिकता, यानी कि कोई व्यक्ति अगर भारत में जन्म लेता है तो उसको क्या होगा, उसको भारत की नागरिकता प्राप्त होगी। वंश के आधार पर नागरिकता, यदि उसके माता पिता या माता या पिता में से कोई अगर भारत का नागरिक है तो उसको भी, उस बच्चे को भी क्या होगा, भारत की नागरिकता प्राप्त होगी। पंजीकरण के आधार पे, पंजीकरण के आधार पे नागरिकता, यानी कि पंजीकरण के आधार पर भी भारत में नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। ठीक है, तो भारत में पंजीकरण के आधार पर नागरिकता की बात किया जाए तो O.C.I के लिए थोड़ा सा अलग प्रावधान है और, और अन्य देश की नागरिकताओं के लिए अलग प्रावधान है। थोड़ा इसको डिटेल में देख लेते हैं। ठीक है, थोड़ा इसको डिटेल में देख लेते हैं। देखिए, इसमें कहा गया कि भारतीय नागरिक के विवाह करने वाला विदेशी, भारतीय, देखिए भारतीय नागरिक से विवाह करने वाला विदेशी या फिर भारतीय मूल का व्यक्ति, यानी कि P.I.O हो, सॉरी यानी कि P.I.O हो, तो अभी हम लोग P.I.O N.R.I में अंदर पढ़ेंगे, P.I.O हो या फिर भारत के नागरिक से शादी करने वाला व्यक्ति हो, दोनों हों तो उनको सात वर्षों में नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। यानी कि वो सात वर्षों तक अगर भारत में निवास करें तो उनको भारत की नागरिकता मिल सकती है। किसको किसको? P.I.O को या फिर जो भारतीय नागरिक से शादी करे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा उसको। उसके बाद है हमारे पास राज्य क्षेत्र देशीकरण तो हो गया, नहीं देशीकरण नहीं हुआ अभी, पंजीकरण के हिसाब देशीकरण हो गया, देशीकरण देखना है अभी ना हमको। अब चलिए देख लेते हैं देशीकरण के हिसाब से। तो देशीकरण के हिसाब से नागरिकता कैसे मिलेगी, थोड़ा उसको भी डिटेल में इंडिकेशन कर दे रहा हूँ, देख लीजिए। ठीक है, अब इसमें क्या है कि देशीकरण के आधार पे, यानी कि अन्य विदे अन्य विदेशी की बात कर रहा है, P.I.O की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पे अन्य विदेशी की बात कर रहा है। ठीक है, तो अन्य विदेशी हैं कम से कम अगर भारत में बारह साल, कितने साल, बारह साल तक निवास करेंगे तब जाके उनको भारत की नागरिकता प्राप्त हो सकती है। यानी कि बारह साल करें, आवेदन करें, फिर आवेदन करने के बाद सरकार सोचेगी कि उनको दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा। ठीक है, वो भारत का गृह मंत्रालय काम।
ठीक है, कि उनको भारत की नागरिकता देगी कि नहीं देगी। तो बारह साल, बारह वर्ष, अब ये नहीं कि बारह वर्ष के दिया तो बारह वर्ष लगातार, तो बारह वर्ष लगातार नहीं है। उसे कहने का मतलब क्या है कि बारह वर्ष को दो भागों में बांटा गया, एक साल और ग्यारह साल। तो पहला एक साल जो है उसको लगातार रहना है, यहाँ पे क्या लिखना है, लगातार रहना है। और जो ग्यारह साल का जो समय सीमा है उसको वो चौदह साल में पूरा कर सकता है। ठीक है, यानी क्या है, छः महीने रहा, फिर चला गया अपने देश, एक महीने रहा, फिर आया साल, एक एक साल डेढ़ साल रहा, फिर दो महीने के लिए अपने देश चला गया। तो इस तरह करके वो क्या करेगा, चौदह साल में ग्यारह साल पूरा कर लेगा। तो दस और एक बारह, ग्यारह एक बारह वर्ष पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो फिर वो क्या करेगा, आवेदन करेगा, तब जाके अगर भारत सरकार चाहेगी तो उसको नागरिकता देगी, नहीं तो फिर नहीं देगी, उसकी मर्जी। उसके बाद पांचवा लास्ट है आपका राज्य क्षेत्र के समावेशन द्वारा नागरिकता। यानी कि अगर मान लीजिए कोई विदेशी राज्य है, अगर विदेशी राज्य को अगर भारत अपने में क्या करता है, मान लीजिए कि विदेशी राज्य है और ये भारत इसमें युद्ध के चाहे जैसे भी उसको जीता और अपने में मिला लिया, तो यहाँ पे जितने भी निवासी होंगे यानी कि रहने वाले होंगे उनको स्वतः भारत की नागरिकता क्या हो जाएगी, प्राप्त हो जाएगी। उनको क्या होगी, स्वतः भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब उसके बाद हम लोग बात करें नागरिकता त्यागने की, कि नागरिकता की समाप्ति कैसे हो सकती है। तो पहला इसमें है कि नागरिकता का परित्याग। जैसे मान लीजिए कोई भारत का नागरिक अगर स्वतः स्वेच्छा से भारत की नागरिकता का परित्याग कर दे तो उसकी नागरिकता क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। दूसरा, नागरिकता की समाप्ति की बात बोल रहा है, तो नागरिकता की समाप्ति में जैसे कि मान लीजिए कि वो किसी दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है, यानी भारत का नागरिक वो क्या किया कि जैसे मान लीजिए भारत का नागरिक पाकिस्तान, चाइना या फिर ब्रिटेन का या फिर अमेरिका का, अगर वो या कनाडा का अगर वो नागरिकता ग्रहण करेगा, जैसे ही वो अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करेगा, भारत की स्वतः नागरिकता क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। अब ये थर्ड जो आपका है नागरिकता से वंचित वंचित किए जाना। तो जब थर्ड जो आपका है, जब नागरिकता से वंचित किए जाने का प्रावधान है, किस हिसाब से हम लोग किस हिसाब से जो संसद जो अधिनियम हमें बना है उन्नीस सौ पचपन वाला, उसके तहत किस हिसाब से वंचित किया जाता है, आइए उसको देख लें पहले। ठीक है, आइए उसको भी देख लेते हैं।
तो अगर वंचन की बात किया जाए तो इसमें कई चीज़ें दी गई हैं। पहली चीज़ कि अगर व्यक्ति पंजीकरण के हिसाब से नागरिकता प्राप्त किया है, अगर उसमें वो धोखाधड़ी करता है तब पर भी उसकी नागरिकता क्या हो जाएगी, चली जाएगी। पहली चीज़ कि अगर वो जो नागरिकता प्राप्त किया है अगर उसमें वो धोखाधड़ी किया है तब पर भी उसकी नागरिकता क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। दूसरा है कि अगर वो भारतीय संविधान के प्रति अनादर या अनिष्ठा की अभिव्यक्ति किया हो तब पर भी उसकी नागरिकता क्या हो जाएगी, ख़त्म की जा सकती है। अगर वो युद्ध के दौरान, यदि वो व्यक्ति युद्ध के दौरान यानी कि कोई भी भारतीय व्यक्ति युद्ध के दौरान यदि युद्ध के दौरान विदेशी विदेशी यानी शत्रु देश से अवैधानिक व्यापार किया हो, ठीक है, अवैधानिक यूँ कर लें इनलीगल, ठीक है, इनलीगल व्यापार किया है और ऐसी सूचना दी है जिससे भारत का नुकसान हो, ठीक है, तब पर भी उसकी नागरिकता खत्म कर दी जाएगी। और तीसरी चीज़, अगर किसी तरह वो भारत की नागरिकता प्राप्त किया है तो भारत की नागरिकता प्राप्त किया है तो उसके पाँच वर्षों में, मतलब जब आज से प्राप्त किया तो आज से पाँच वर्ष तक के बीच में कोई भी दो वर्ष अगर वो वो क्या होता है, कारावास उसको हो जाता है। यानी कि आज जैसे ही वो नागरिकता प्राप्त किया, आज से पाँच वर्षों के बीच में कोई भी दो वर्ष के लिए अगर उसको कारावास होता है तब पर भी उसकी नागरिकता छीन ली जाएगी। और सबसे लास्ट है कि अगर कोई व्यक्ति सात वर्षों के लिए विदेश में रहता है अपने देश को छोड़कर, तब पर भी उसकी नागरिकता छीन ली जाएगी। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि अगर आप शिक्षा संस्थानों में पढ़ने के लिए जा रहे हैं या फिर किसी सरकारी उद्देश्य से जा रहे हैं या फिर अंतर्राष्ट्रीय संगठन सेवा में अगर आप हैं तो ऐसा नहीं होगा, सेवन वाला और सेवन वर्ष का ये वाला अप्लाई नहीं होगा। तो ध्यान दीजिए कि जनता को नागरिकता को वंचित करने वाला जो प्रावधान है वो किसके लिए हो सकता है, तो जो मूल व्यक्ति यहाँ का होगा, यानी कि जिसके माता पिता जो जन्म से यहाँ का होगा, ठीक है, जो जन्म से भारत का नागरिक होगा उस पर ये अप्लाई नहीं होता है। लास्ट वाला होता है लेकिन ये चारों नहीं होते हैं, इस बात को ध्यान से सुन समझ लीजिए, ठीक है। ये इसमें बीच में चर्चा चल रही है कुछ, इसको भी थोड़ा देख लेते हैं। ये आपका थोड़ा इसको भी समझ लेते हैं। अभी मैं बताया हूँ कि P I O और N R I, P I O और N R I. तो N R I का मतलब है कि ये भारत का नागरिक होता है, ये भारत का नागरिक नहीं होता। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि P I O जो होता है वो भारत का नागरिक होता है और जो N R I होता है वो भारत का नागरिक नहीं होता है। ठीक है, पी आई का फुल फॉर्म होता है पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन और N R I का फुल फॉर्म होता है नॉन रेसिडेंस इंडियन। ठीक है, तो अगर मैं भारत का नागरिक हूँ तो मैं N R I कैसे हो जाऊँगा? तो अगर मैं छः माह से अधिक समय तक भारत में, छः माह से अधिक समय से मैं भारत में अगर भारत को छोड़कर अन्य देशों में रह रहा हूँ तो मैं क्या हो जाऊँगा, N R I की कैटेगरी में आ जाऊँगा। तो जब भारत का संविधान पढ़ेंगे तो उसमें N R I के लिए भी कुछ प्रावधान है, उसको भी देखेंगे। P I O का मतलब ये है कि जैसे कोई भारत का नागरिक था, वो चला गया विदेश, विदेश में रह रहा है, तो जो उसके बच्चे होंगे या उसके बच्चे, यानी कि अगर हम बात करें रक्त संबंध जो होगा वो भारत का ही होगा। ठीक है, रक्त संबंध जो होगा वो भारत का होगा, लेकिन वो फिलहाल में भारत का नागरिक नहीं है, तो उसे क्या बोलेंगे, P I O. क्या बोलेंगे हम लोग, P I O बोलते हैं। क्या बोलते हैं, P I O बोलते हैं। ठीक है, तो P I O के लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं कि एक P I O का एक कार्ड जारी होता है जो जिस जिस तारीख को जारी होता है उससे पंद्रह वर्षों तक वो क्या करता है कि बिना वीज़ा का भारत आ जा सकता है। ठीक है, और भारत में प्रवास के दौरान 180 दिनों की अवधि तक उन्हें विदेश क्षेत्रीय पंजीकरण अधिकारी या विदेश पंजीकरण अधिकारी के साथ पंजीकरण कराने से छूट मिल जाती है। यानी कि कोई भी विदेशी अगर भारत आता है तो पासपोर्ट वगैरह, वीज़ा पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है उसको। ठीक है, तो वीज़ा पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो वीज़ा की ज़रूरत पड़ती है तो वीज़ा में ये साफ-साफ लिखा होता है कि वो किस उद्देश्य से, क्या करने, कितने समय के लिए भारत आ रहा है, तो उससे उसको छूट मिल जाती है। F sorry F R R O या फिर एफ आर ओ में पंजीकरण से भी उसको क्या करती है, मुक्ति मिल जाती है। ठीक है, क्या मिलता है उसको, मुक्ति मिल जाता है। चलिए, तो अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे एक टर्म आपको दिख रहा है, इसके पहले इसको देख लेते हैं। ये भारत की समुद्र समुद्री पारी नागरिकता, ठीक है। तो ये भारत सरकार होती है, एक प्रकार का कार्ड देती है। तो अभी इसमें कुछ चेंजेस हो चुके हैं तो उसको देखेंगे। तो दो हज़ार 2003 में नागरिक नागरिक अधिनियम 1955 में संशोधन किया गया और ये कहा गया कि 16 देश के P.I.O, 16 देश के P.I.O, अभी P.I.O के बारे में मैंने बताया अभी, P.I.O के लिए भारत की समुद्री पारी नागरिकता का प्रावधान किया गया और ये बताया गया कि 2005 में ये सुविधा और फिर 2005 में संशोधन किया गया और ये कहा गया कि ये सभी देशों के लिए कर दिया गया। पहले क्या था, 2003 में 16 देश के लिए सिर्फ था, अब क्या है, सभी देशों के लिए है, लेकिन पाकिस्तान बांग्लादेश को छोड़कर, पाकिस्तान बांग्लादेश को छोड़कर, क्योंकि वहाँ पे मिसयूज होने लगेगा उसका, इसलिए क्या कर दिया गया, पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़कर 2005 में ऐसी सुविधाएँ सभी देशों के लिए जारी कर दिया गया। ठीक है, बात में आ रही है। तो अब इसमें O.C.I, अभी मैं इसी को, हम लोग इसी को क्या बोल सकते हैं, ओवरसीज citizenship of India को O.C.I. तो अब O.C.I से भाई फ़ायदा क्या है, तो इन्हें जो भारत आने में जो वीज़ा लगता है उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, शिक्षा संस्थानों में उनके बच्चों के लिए कुछ छूट मिल जाएगी। अरे भैया, उनको छूट देने से भारत को क्या फ़ायदा है, ये भी तो समझिए, छूट देने से भारत का क्या फ़ायदा है। तो ये इसलिए किया जाता है क्योंकि विदेशी निवेश के लिए, ये विदेशी निवेश के लिए किया किया जाता है, क्योंकि जो भी P.I.O हैं जो विदेश में रह रहे हैं इस समय, वो बहुत ही ज़्यादा धनाढ्य हैं। क्या है, धनाढ्य हैं। तो धनाढ्य अगर हैं तो अगर उनको भारत में सुविधाएं दी जाएंगी तो वो आएंगे और निवेश यहाँ पे करेंगे, विदेशी निवेश होगा, जिससे भारत की अर्थव्यवस्था क्या होगी, सुधरेगी। इसके उद्देश्य से इसको किया गया। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि उनको बिना वीज़ा का आगे घूम सकते हैं, जितने दिन तक भारत में चाहे रह सकते हैं, लेकिन ये नहीं है कि वो वोट डाल वोट डालने लगेंगे या फिर चुनाव में खड़े हो जाएंगे या अन्य संवैधानिक पद से भारत का राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या उच्च न्यायाधीश या अन्य पदों पर वो स्थापित हो जाएंगे, ऐसा उनका अधिकार के क्षेत्र से बाहर है। इस बात को ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे हम लोग क्या पढ़े हैं, O.C.I. तो लगभग देखा जाए कि O.C.I और P.I.O का जो अधिकार क्षेत्र वो लगभग एक जैसा ही था। तो हुआ क्या कि 2015 में इन दोनों को मर्ज कर दिया गया, इन दोनों को क्या कर दिया गया, मर्ज कर दिया गया। अब यहाँ पे P.I.O कार्ड और O.C.I.O कार्ड के दोनों को मर्ज करके, यानी कि O.C.I.O P.I.O को O.C.I.O मर्ज कर दिया गया और कहा गया कि इन दोनों कार्डों की जगह सिर्फ एक कार्ड दिया जाएगा जिसका नाम होगा O.C.I कार्ड। क्या होगा, O.C.I कार्ड। तो यानी कि मिला जुला के अब यूँ कहा जा रहा है कि P.I.O और O.C.I.O को मिला दिया गया, यानी कि P.I.O को मर्ज मर्ज कर दिया गया किसमें, O.C.I.O में। ठीक है, किसमें, किस सन में, 2015 में। अभी ये शाहीन बाग का धरना भी देख लेते हैं, जो आर्टिकल सॉरी जो संविधान संशोधन नागरिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उन, दो हज़ार उन्नीस में हुआ था, सी ए वाला सिस्टम जो है उसको देख लेते हैं। तो इसमें क्या हुआ कि <clears throat> जो भारत सरकार थी, आपको पता ही है कि वर्तमान में जो बीजेपी सरकार है, तो बीजेपी सरकार ने ये सोचा कि जितने भी हमारे, अब देखा जाए लगभग जो पड़ोसी देश हैं, बात करें हम लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, तो जो उसमें गैर हिंदू हैं, सॉरी जो गैर मुसलमान हैं, जो गैर मुसलमान हैं जैसे हिंदू, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, पारसी, तो वो तो उनका उत्पीड़न बहुत ज़्यादा हो रहा है, उनका उत्पीड़न बहुत ज़्यादा हो रहा है और वहाँ से वो रहना भी नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि हम कहीं चले जाएं। तो मानवता के हिसाब से या यूँ कहें उसके भी पीछे राजनीतिक कारण भी है। तो ये सरकार सोची कि हम लोग क्या करेंगे कि नागरिक संशोधन अधिनियम, वो सरकार सोची नहीं लाई, ठीक है, नागरिक संशोधन अधिनियम 2019 में लाई, जिसके विरोध में शाहीन बाग में बहुत सारा धरना प्रदर्शन हुआ, कई महीनों तक चला। ठीक है, तो वो देखेंगे है क्या। इसमें लिखा है कि इसके द्वारा नागरिक अधिनियम 1955 का संशोधन करके ये प्रावधान किया गया कि पाकिस्तान, ध्यान दीजिएगा, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, तीन देश, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आने वाले प्रयासी, तो प्रवासी आ रहे हैं तो वैध तरीके से आएँ या फिर अवैध तरीके से आएँ, यदि वे हिंदू, सिख, ध्यान दीजिएगा, यदि वो क्या हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, जैन हैं, बौद्ध हैं, पारसी हैं, छह धर्म, हिंदू, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध और पारसी धर्म से संबंधित हैं और 31 दिसंबर 2014 से पहले, 2014 से पहले भारत आ चुके हैं, तो उन्हें नागरिकता दी जानी चाहिए या दी जाएगी। बात में आ रही है?
ये क्या कहा गया, 2000 जब 19 में इसको लाया गया तो 2019 से पीछे देखा गया तो 2019 तो पाँच साल पीछे की बात है, ठीक है। तो वो एक डेडलाइन फिक्स किए हैं कि 21 दिसंबर 2014 से या उससे पहले जो व्यक्ति, व्यक्तियों में कौन, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई है, जैन हो, बौद्ध हो, पारसी हो, और किस देश को, किस देश के हों, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के हों, तो उनको भारत की नागरिकता क्या हो जाएगी, दी जाएगी। ये प्रावधान किया गया था। लेकिन पता नहीं क्यों उसमें एक, एक समुदाय के लोग उसमें धरने पे बैठ गए। तो उनका भी, उनका ये कहना था कि इसमें हिंदू, ईसाई, सिख, मतलब जो गैर मुसलमान है उनको ही क्यों बुलाया जा रहा है, मुसलमानों को क्यों नहीं बुलाया जा रहा है। तो यहाँ पे तीन देशों की बात हुई है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान को देखा जाए तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान में तो देखा जाए तो धार्मिक उत्पीड़न किसका हो रहा है, धार्मिक उत्पीड़न मुसलमानों का नहीं हो रहा है, गैर मुसलमानों का हो रहा है। तो गैर मुसलमानों का हो रहा है। तो यहाँ पे ये कहना उचित नहीं है कि मुसलमानों को क्यों नहीं बुलाया गया। अगर ये सभी को बुलाया जाएगा तो वहाँ पे तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान आधा खबरा खाली हो जाएगा। तो भारत में क्या होगा कि जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन अगर हम लोग जो वहाँ पे पीड़ित वर्ग है, तो पीड़ित वर्ग में जो यहाँ पे हिंदू, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध और पारसी हैं, तो अगर उनको बुलाया जाए तो उनको यहाँ पे यूँ कह लें कि थोड़े से अगर आएंगे तो इससे का बहुत ज़्यादा विशेष प्रभाव भारत पे नहीं पड़ेगा और उनको संरक्षण मिल जाएगा, ठीक है। और पूरे विश्व में ये एक संदेश मिलेगा कि वो पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, अफगानिस्तान से ये व्यक्ति जब भारत में जा रहा है, इसका मतलब कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान में उनको सुरक्षा प्रदान नहीं थी, उनका उत्पीड़न हो रहा था। तो यहाँ पे विश्व का दबाव उन देशों पे पड़ेगा, ठीक है।